नमस्ते आज मैं इस वीडियो में आई रेष्ट जो आई ड्रॉप होता है इसके बारे में बाताने जा रहा हूँ ये जो आई रेष्ट आई ड्रॉप है इसको तैयार किया गया है नभीता हेल्थकेर प्राइबेट इलिविटेट के दौरा अभी अगर बात करें इसका इसके बारे में तो ये जो आई रेष्ट आई ड्रॉप है इसको में यूज किया जाता है अगर हमारी आखों में ऐसा महसूस होने लागता है कि थोड़ा सुखापन महसूस होने लागता है या फिर आखों के जो दो कॉर्णर है या फिर दो कॉने है उसमें खुजली सा होने लगता है या फिर आखों की allergic के problem के लिए और आखों में अगर infection होता है infection जैसे अगर सुभे में उपने के बाद ऐसा निकल के आ रहा है इसका मतलब mainly आखों की infection जो होता है उसके लिए भी ये जो Irish Eye Drop है इसको यूज किया जाता है और अंजनी जो problem होता है अमरी आखों में यानि कि आखों की तोनों उपर और नीचे वाला जो हिस्सा होता है वहापर थोड़ा सर्जन आ जाता है या फिर फूल जाता है और उसके साथ साथ लाल भी हो जाता है तब ये जो Irish Eye Drop है इसको यूज किया जा सकता है तो अभी अगर बात करीं इसका उसका कैसे करना चाहिए तो सबसे पहले मैं तो ये क्लियर कर देना चाहता हूं कि ये जो Drop है इसको इस्तम्हल करने से पाहले अब जरूर ड़क्टर के साथ परमुर्श कर लीजिएगा और ड्र जैसे आपको direction देता है और उनका direction के हिसाब से ही यह जो irisht eye drop है यह अब इस्तमल करेंगे और आम तर भी यह जो irisht eye drop होता ही इसको दिन में 4-5 बार दिया जा सकता है लेकिन मैं कीट से दोराऊंगा एक ही बात को कि doctor के direction के हिसाब से ही यह जो eye drop है इसको use कीजिएगा अभी अगर बात करें इसका side effect के बारे में तो यह जो drop है इसका तो कोई side effect खास करके नहीं देखा जाता है लेकिन आप अगर doctor के direction के उपर जाके ज्यादा इस्तमल करेंगे तो कुछ side effect हो सकता है तो अभी अगर बात करें इसका precaution के बारे में तो यह जो eye rest eye drop है इसका precaution अगर बोला जाए तो जो patient होता है उसका तो खास कुछ precaution नहीं लेना पारता है लेकिन यह जो drop होता है इसको आप धूप में नहीं राख सकते तो यह बात को आप ध्यान में राखना होगा और बाच्चों से यह जो drop है इसको बिल्कुल दूर रखना चाहिए और इसका अगर price हम देखे इसका price होता है 45 रुपाई शाट पैसा ठीक है तो यह था eye rest eye drop का uses side effect and precaution थैंक्यू जय हिंद